हेलो मित्रों जे माता दी मित्रों आज 8 नमंबर सो मुवार कदर हैं ऐसे में तुला रासी वाले जातको के लिए कैसा रहनी वाला हयात का दिन तूलाय रासी के जातकों को आज के दिन कौन से छित्रों में कारी करने से ज़्यादा सफलता मान समानत करती में वर्दी हो सकेंगे आप अपने कारी छित्रों में किस प्रकार से बहतर परदसन कर सको और किस प्रकार से बड़ी खुशकवरी को फ्राप्त कर सकते हैं धन की देवी माता लक्त्मी जी को किस प्रकार प्रसंद कर सकते हैं और किस प्रकार से अपने घर में आगमन करवा सकते हैं धन की देवी माता लक्त्मी जी किस प्रकार से प्रसंद होकर आप लोगों के गरीवी को दूर कर सकती हैं और किस प्रकार से जीमन में खुशों को पाय तक देखिएगा उससे पहले वीडियो को लाइक करें के चैनल को सब्सक्राइब और वस्से कर रहे हैं आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सकें आप लोगों का किस्मत प्रदले वाला है आपके जीबन में भागे बदलाव होने वाला है जिनसे की की किरफा द्रिष्टी रह सकते हैं भगवान से निदेव जी की किरफा से आप लोगों के सभी दुखतर दुर होंगे आप लोगों के अदुरे सपने भी पूरे होंगे आपके जीबन में आपका भागे का साथ रह सकता है आप अपने जीबन में सफलता को हांसिल कर सकते हैं आपको संतान की सुखों की फ्राप्ति होंगी, पैत्रिक संपत्ति के द्वारा दिया गया धनलाव हो सकता है, तिक्षा के छेत्र में आप उचायों कुछ सुखते हैं, पारिवारिक सदस्यों से भी आर्थिक लाव हो सकते हैं, आप अपने आर्थिक इस्तियों को भी पूरा क कर सकते हैं धार्विक कारों में आपकी रूची बढ़ सकती हैं चन्तान का सुक्वी इसन curriculum मल सकते हैं आप अपना मन को फ्रसंद्रिय को फूरा कर सकोगे आपको सफलता हासल होंगी आपके खुस्मिदाजी से आपके आत्म विश्वास में वरुत्री होंगी आपके पर्फॉर्मेंस से बहुत काफी प्रवावित होंगे आपको ओफिस में नई जिम्मेदारी मिल सकती हैं आप अपने मन पसंद कंपनी में इंटर्व्यू के लिए बुलावा जा सकता है आपको कोई नया प्रोजेक्ट मिल सकता है तता आपके प्यार बढ़ सकता है प्रेम समंदों में मदूरता रह सकते हैं भूमें और प्रोपर्टी से जुड़े कारों में आपको सफलता हासल होंगी आप लोगों कसमें अच्छा रह सकता है आप कोई उच्छा वर्दक सुचना विप्राप्त कर सकोगे आप दिंदूगरी राज सो सफलता के प्राप्त गरने के मोके मिल सकते हैं आप अपने बैपार बैवसाय में लाप का विसेस योग दिख सकता है आपको फाइदा भी होगा जीवन में चलियारी प्रेसानी से मुक्ति मिल सकते हैं नए नए खुसयां भी आपके दिरवाजे परदस्तक दे सकते हैं आप अपने एक्षाओं को फूरती करने में सफल होंगे बागे का फूरा साथ मिल सकता है आपके द्वारा कीजार ही मेहनत पे रंगल आ सकते हैं चारो दिखाओं से आपको धन की फ्राप्ति होंगी बैपार बैवसाय में आपको बड़ा फाइदा हो सकता है कारी शेत्र में आपके कारो के प्रसंदा होंगी साथी साथ आपको पदूनती का लाभ मिल सकता है चैलरी में आपके बडोतरी हो सकते हैं आपके जीवन में पैसो से रूडी हर प्रकार के तकलिफों से च्टकार फ्राप्त होंगी आपके लिए आपका समय काफी अच्छा रह सकता है सनिदे प्रियास आपके लिए खुशो को लेकर आएगा सुमाद में होने वाले प्रिवर्तन भी आपके लिए सकते हैं आप अपने खुशो में वरुत्री कर सकते हैं आप अपने कुरोध पर विशेज कंट्रोल रखने की अवस्य कुसस करें आपके दिमाग में अचानक से कोई ऐसा आएगा जो आपके प्रगति के राश्ते को खूल सकता है काफी लंबे समय से सुचा का कारी भी सफल होंगे जिनसे की आप कमन काफी आनदित होंगे आप किसी दोस्त की बद्रे पार्टी में दा सकते हैं आपके दुआरे किये गए कारों में सफलता मल सकते हैं आप अपने प्रतिक खुद को उत्सायत मैसूस कर सकोगे जो लोग बैपार बैवसाय से रुड़े हैं उन्हों लोगों को तरकिक कई सुनवरे मोक्य मिल सकते हैं आपको जीवन में कई वड़े सफलताएं हासिल होंगी बैपार और नोकरी के शेत्र में आपको सुबसमाचार मिल सकता है द में आपको अपने अतरिक जीमेदारी मिल सकते हैं आने वालस में आपके लिए जीवन में आपको प्रिशाने से मुक्ति दिला सकता है आप माला माल हो सकते हैं आपको जीवन में कई प्रकार के सुक्समरदी की फ्राप्ति होंगी तथा आप जीवन में लाफकारी योजनाओ के लिए तयार एसकते हैं, आपको काम काज़ों के तारीफ होंगी, और कोई नई और कौफी एच्छी कुछ कवरी भी आपको फ्रापत होंगी, आपके किस्मत भी कौफी ज्यादा प्रिवर्तन होंगे, लडाई जगडु से आपको दूरी बना कर रखने होंगी, आपको ज़र आपको वहतर हांसल होंगे, नई उचायों को छो सकोगे, गर प्रिवार का महुल काफी अच्छा रह सकता है, आई के सुरूत भे वहतर होंगे, वैवसाई गदविदियों में आप समाज से जुड़ सकते हैं, आप को यात्म विश्वास पे भरपूर रहेंगे, सरकारी कारों म ततहा सरकार से आपको लाब हो सकता है, पिता तता बडो का सहीयोग मुल सकता है, समाजिक छेतर में मान सम्मान मिल सकते हैं, आपके सी कारे को दिरप्र मुनोबल के साथ और पुरुण विश्वास के साथ कर सुकोगे, पिता ये वंग पैत्रिक संपत्ती से लाव होने का योग रह सकता है खान पान का ध्यान रखें, विरोधी या उच्छादी कारियों के साथ भी बात न करें संतानों की वज़ा से आपके उम्न में कई प्रकार के चिंताएं भी जागरत हो सकते हैं जोकिम वाले काम शुरू करने से पहले चितर से विचार जरूर कर लें कारे में कम सफलता हासल होंगी, कानूनी अर्चनों को दूर किया जा सकता है गर बाहर सभी तरग के सफलता विफरापत होंगी आप अपने विरोधियों से सावधान सतरक होकर रहने की जूरूर के कुसिश करें भगवान सरेर विश्रू जी की कृपास हैं आपको जीवन में नई कुछकवरी मिल सकते हैं लाइफ में आप जो भी कारे दूसरों के भलाई के लिए करेंगे उसमें आपको सफलता मिले वाली हैं आपके जीवन में आने वाले सुब्रकार की प्रिसानी का खत्म होंगे आप दिन दूगरी राच चोगरी तरफ की हासिल कर सकते हैं आपको अचानक से वेपार में बड़े धनलाब हो सकता है इससे में आपको नोकरी से समंदित सबी समस्याओं को दूर करने के मोके मिल सकते हैं आपको इसनया करने का प्रत्न कर सकते हैं खुश्यों के अस्तर में बड़ोतरी होंगी प्रिसानी का अस्तर भी आपका खत्म हो सकता है बैपार बैवसाय में आपको बड़े धनलाब हो सकते हैं जो आपके वित्य स्तित्यों को काफी मदबूत कर सकता है आप कमर पर सन्न होंगे आपके जरूरी कारे भी आपके बहत्रिन समय पर खत्म हो सकते हैं जीवन साथी की और से 72 से योग भी आपको हासिल हो सकता है। तता कारी शेतर में आपको सुकसमरदी की प्राप्ती होंगी। आपके जीवन में आपका जिन सुब रह सकता है। कामकाजो को लेकर किये गए प्रियास सफल होंगे। आपको कोई अच्छी धनरासी भी हात लग सकती है। आप निवेश की बारे में विचार कर सकते हैं। आप अपने जीवन साती के साथ बड़े पायदों को राप्त गर सुकोगे। आपको अंदरी में वड़ोतरी हो सकती हैं। आपको अचानक से कोई बड़ी खुशकवरी मिल सकती है। आफिस में आपके विरोधी से दूरी बनाया रखने की जुरूत होंगी, प्रेम जीवन जीने वालों के लिए जिन काफिस भरे सकता है, विवाहित जातकों के जीवन साती कुछ नयाग कर सकते हैं, और आपको किसी आत्राओं पर जाना पड़ सकता है, आपके आत्राओं भी आ दावस्तक रह सकता है, आपके मन में दवी हुई एक चाएं भी पूरी होंगी, और भगवान सिरेर विश्रू जी की किरपा से आप अपने दैनिक जिन्चरिया में परिवर्तन कर सकते हैं, तथा आपको किसी नए चीजों की बारे में जानकारी को हासिर करने के मौके भी प् सकते हैं, आपके कुछों के इस्तर में ब्रुत्री होंगी, आप अपने एक चाएं को फूरा कर सकते हैं, आपको सुक्समरदी की प्राप्ती होंगी, तथा भगवान सिरेर विश्रू जी की क्रिपा से आपका अध्र बहत इसुब रहेगा,